So guys welcome back to micro classes. इस वीडियो में हम सहारनपुर यूनिवर्सिटी जो Shakumbhari University है उसका B.Ed 1st year का एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर देखने वाले हैं। सन 2022 का ये पेपर है, सोशल साइंस का पेपर है, सामाजिक विज्ञान का। तीन घंटे में हमें करना होता है, अस्सी नंबर का होता है ये पेपर। सबसे पहले हमें छह लॉन्ग क्वेश्चन मिलेंगे दो दो के जोड़े में, किन्हीं भी तीन का हमें आंसर देना होता है। ये हमारा पहला लॉन्ग क्वेश्चन है, इसमें भी दो क्वेश्चन आएंगे, दोनों में से एक करना होगा हमें। सामाजिक अध्ययन की प्रकृति वगैरह लिख सकते हैं आप, या शिक्षण उद्देश्यों के बारे में लिख सकते हैं, ब्लूम के बारे में लिख सकते हैं। इन दोनों में से एक क्वेश्चन करना होगा आपको। सोलह नंबर का एक लॉन्ग क्वेश्चन होता है। ये दोनों क्वेश्चन अपनी मैंने रेगुलर क्लासेज में कवर करा दिए हैं, जो एसएसटी की रेगुलर क्लासेज मेरी चल रही है उसमें दोनों क्वेश्चन मैं कवर करा चुका हूँ। नेक्स्ट बात कर लेते हैं हम सेकंड लॉन्ग क्वेश्चन की। इसमें भी दो लॉन्ग क्वेश्चन मिलेंगे, हम कोई भी एक कर सकते हैं। पहला तो व्यूह रचना वाला कर सकते हैं, व्यूह रचना के बारे में मैंने सब कुछ आपको पढ़ा दिया है, या तो आप ये कर लीजिए, या फिर टीचिंग एड वाला कर सकते हैं। टीचिंग एड के बारे में भी मैंने पूरा आपको बता दिया है। तो दोनों क्वेश्चन मेरे पढ़ाए हुए हैं, इन दोनों में से कोई भी एक कर सकते हैं। अब तीसरे लॉन्ग क्वेश्चन की बात करते हैं, पाठ्यक्रम को परिभाषित कीजिए। पाठ्यक्रम के बारे में पूरा बताया हुआ है मेरा, सिद्धांत वगैरह, आवश्यकता वगैरह सब कुछ बता दिया है मैंने, पाठ्यक्रम के आधार वगैरह तो अच्छे से बताया हुआ है, वो क्वेश्चन आप यहाँ पर लिख सकते हैं। मूल्यांकन के बारे में भी सब कुछ बताया मैंने, मूल्यांकन क्या होता है, कैसे होता है। तो छह लॉन्ग क्वेश्चन आए हुए हैं एसएसटी के पेपर में, और मैंने इंपॉर्टेंट क्लासेज कवर कराई हुई हैं एसएसटी की। तो इंपॉर्टेंट क्लासेज में से ये पूरा पेपर बना हुआ है, आप देख सकते हैं। अब अपने नेक्स्ट पॉइंट की बात कर लेते हैं, शॉर्ट क्वेश्चन। यहाँ पर हमें आठ शॉर्ट क्वेश्चन मिलेंगे, जिनमें से चार का हमें उत्तर देना होगा और चार नंबर का एक शॉर्ट क्वेश्चन रहता है। ये हमारा पहला शॉर्ट क्वेश्चन है सामाजिक अध्ययन के बारे में, ये कर सकते हैं हम। सूक्ष्म शिक्षण के बारे में कर सकते हैं, ये भी मेरा पढ़ाया हुआ है। कंटेंट एनालिसिस, ये भी मैंने पढ़ाया हुआ है, ये कर सकते हैं आप। उपचारात्मक शिक्षण तो आसान है। सामाजिक अध्ययन एक अच्छी पाठ्य पुस्तक, ये भी कराया हुआ है, पाठ्य पुस्तक के बारे में एक पूरी वीडियो बनाई हुई है मैंने। विधि और प्रविधि में अंतर भी बताया हुआ है। अच्छे शिक्षक के गुण, ये तो आप खुद लिख सकते हैं, अच्छे शिक्षक में क्या क्या गुण होने चाहिए। प्रयोगशाला के बारे में भी लिख सकते हैं, सामाजिक अध्ययन में प्रयोगशाला, तो यह आपको पता है तो लिख सकते हैं, बाकी आप अथवा में छोड़ भी सकते हैं, क्योंकि ये आठ क्वेश्चन है टोटल, आठ में से सिर्फ चार ही करने हैं और लगभग मेरे पढ़ाए हुए ही आए हुए हैं सभी, ये शॉर्ट क्वेश्चन है। अब बात कर लेते हैं हम वेरी शॉर्ट क्वेश्चन की। दस वेरी शॉर्ट क्वेश्चन मिलेंगे, कोई भी आठ आपको करने होंगे। दो नंबर का एक वेरी शॉर्ट क्वेश्चन रहता है। सबसे पहला वेरी शॉर्ट क्वेश्चन है ये, स्टेटमेंट वाले भी आ रहे हैं, इस बार स्टेटमेंट वाले भी क्वेश्चन आए हैं Shakumbhari University में, तो स्टेटमेंट को भी मैं लेकर आऊंगा, इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट कौन कौन से पेपर में आ सकते हैं। बी एस ब्लूम का पूरा नाम बेंजामिन स्मिथ ब्लूम, आप लिख सकते हैं। ये दो शिक्षण कौशलों के नाम लिखिए, कोई भी दो टीचिंग स्किल जो माइक्रो टीचिंग की थी वो लिख सकते हैं।
आरसीएम का पूरा नाम regional college of education Mysore लिख सकते हैं आप। मूल्यांकन मापन में सम्मिलित है, सही, मूल्यांकन मापन में सम्मिलित है, आप देख लेना सही गलत क्या होता है। व्याख्यान विधि उच्च शिक्षाओं के लिए उपयोगी है, ये सही बात है। मापन एक कैसी प्रक्रिया है वो आप लिख सकते हैं। प्रश्नोत्तर विधि सुकरात ने दी थी, ये आप लिख सकते हैं। सूक्ष्म शिक्षण जो हमारा 36 मिनट में होता है वो आप लिख सकते हैं। ज्ञानात्मक पक्ष का वर्गीकरण ब्लूम ने किया था वो लिख सकते हैं। तो आसान पे क्वेश्चन आए हुए हैं सभी, ये हमारे वेरी शॉर्ट क्वेश्चन है, आसान आए हुए हैं। 10 आए हुए हैं, 8 आपको करने होते हैं। यहाँ से पहला वेरी शॉर्ट क्वेश्चन शुरू हो जाता है, इन्हें आप देख सकते हैं। सारे क्वेश्चन मेरे पढ़ाए हुए आए हुए हैं। बाकी वेरी शॉर्ट क्वेश्चन की एक अलग से सीरीज भी लेकर मैं आऊँगा, वहाँ पर भी आप देख सकते हैं। ये वेरी शॉर्ट क्वेश्चन है हमारे। I hope अब आप इस पेपर को समझ पाए होंगे ये पेपर कैसा है। ये हमारा एसएसटी का पेपर था Shakumbhari University का सन 2022 का। वीडियो आपको अच्छी लगी हो आप इसे अपने बीएड ग्रुप में दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। बीएड की सभी सब्जेक्ट की डेली रेगुलर क्लासेस लेने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Till then bye bye, take care.